बिहार में शराबबंदी है, लेकिन फिर भी इसके उलट देखिए, बिहार के 50 से 60 फीसदी नेता शराब पीते हैं। ये मैं नहीं बल्कि जीतन राम मांझी, जो हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उन्होंने कहा है। आपको बता दें, बिहार में शराब को लेकर के सड़क से सदन तक संग्राम छिड़ा हुआ है। विपक्ष से लेकर सत्ताधारी दल के नेता लगातार इस बात को कहते रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी की समीक्षा होनी चाहिए। इसी बीच छपरा में जहरीली शराब से हुई मौतों ने एक बार फिर से बिहार के सियासी तापमान को बढ़ा दिया है। सरकार में शामिल हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के संरक्षक jitan ram manjhi शराबबंदी को लेकर अपनी ही सरकार को कई बार घेर चुके हैं और हल्की हल्की पीने के लिए सभी से कह भी चुके हैं। शराब एक विटामिन की टॉनिक की तरह है, हल्का हल्का लेना चाहिए। ये बयान आपने कई बार manjhi जी का सुना होगा। manjhi जी ने एक बार फिर से कह दिया है कि बिहार में शराबबंदी सिर्फ नाम का ही है, यहाँ के 50 से 60 फीसदी नेता शराब पीते हैं। बताइए, जो CM nitishkumar के सबसे करीबी नेता माने जाते हैं, जिनको CM nitishkumar ने एक जमाने में अपने कुर्सी से हट करके jitan ram manjhi को मुख्यमंत्री बनाया, लेकिन jitan ram manjhi जो CM nitishkumar का सपना है बिहार में शराबबंदी अच्छे तरीके से लागू हो, वही अब CM nitishkumar के फैसले का विरोध कर रहे हैं। jitan ram manjhi ने कहा है कि वे काफ़ी पहले से शराबबंदी को लेकर सवाल उठाते रहे हैं। नेता और अधिकारियों के शराब पीने के आरोप पर manjhi ने कहा है कि उनके बारे में हम बहुत पहले भी बोल चुके हैं। हम ही नहीं बोलते बल्कि बहुत लोग बोलते हैं कि इनमें 50 से 60 प्रतिशत ऐसे हैं कि समय पर पीते हैं, रात में पीते हैं और स्त्री पुरुष दोनों पीते हैं। jitan ram manjhi ने कहा है कि मेडिकल साइंस भी इस बात को कहता है कि फ़ायदेमंद चीज़ें हैं। उन्होंने कहा है कि बिहार में शराबबंदी तो नाम की ही है, लोग पहले से ज़्यादा शराब पी रहे हैं। manjhi ने मुख्यमंत्री nitishkumar पर निशाना साधते हुए कहा है, उन्होंने कहा है साफ तौर पर कि जब कोई सुनने की स्थिति में रहेगा तब तो किसी को हम आप हम अपनी बात सुना सकते हैं। 18 वर्षों से वे मुख्यमंत्री हैं, उनकी सोच है कि वे अच्छा काम कर रहे हैं, इसीलिए इतने दिनों से CM बने हुए हैं। ऐसे में दूसरों की क्यों सुनेंगे। बता दें कि सोमवार को भी manjhi ने शराब से हुई मौतों पर अपनी चुप्पी तोड़ते हुए बिना nitishkumar का नाम लिए बिना कहा कि मिला परदेश किस्मत में वतन की याद क्या करना, जहां बेदर्द हाकिम हो वहां फरियाद क्या करना। तो ये शायरी के माध्यम से nitishkumar पर उनके करीबी जो jitan ram manjhi हैं उन्होंने तंज कसा है और साफ तौर पे उन्होंने बिहार के तमाम नेताओं पर आरोप लगाया है, चाहे सत्ता दल हो या फिर विपक्षी पार्टी, उन पर आरोप लगाया है कि बिहार के नेता जो कि 50 से 60 फीसदी हैं प्रतिशत है, वो शराब पीते हैं। तो साफ तौर पे देखिए, बिहार में शराबबंदी को लेकर के लगातार CM nitishkumar घिरते नजर आ रहे हैं। तो उनके करीबी ही दोस्त कहे जाने jitan ram manjhi ने कहा है कि आरोप लगाया है।